नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी दोस्तों का HRI NEWS पर बहुत बहुत स्वागत करते हैं। दिन भर की बड़ी खबरें सामने निकल के आ रही हैं, जहां पर पहली बड़ी अपडेट में बताएंगे भारत जोड़ो यात्रा से बहुत बड़ी खबर सामने निकल के आ रही है। क्या कुछ है पूरा मामला आगे जानेंगे। तो वहीं दोस्तों अगली अपडेट में आप लोगों को बताएंगे पीएम मोदी की बीजेपी नेताओं को बड़ी नसीहत, फिल्मों पर अनावश्यक टिप्पणी से बचें। क्या कुछ कहना है पीएम मोदी का, आगे जानेंगे। इसके साथ ही एक और बड़ी खबर आ रही है, कर्नाटक में रेड्डी बंधु ने बिगाड़ा है भाजपा का हिसाब किताब। यहाँ क्या कुछ है पूरा मामला, इसी प्रकार की तमाम बेहद बड़ी खबरें आप तक पहुंचाएंगे दोस्तों, इसलिए लगातार हमारे साथ बने रहिएगा। आगे इसी वीडियो में सभी मुख्य समाचार जानना आप लोगों के लिए बेहद ही जरूरी है। तो वहीं दोस्तों अगर आप लोग भी भारत जोड़ो यात्रा के समर्थन में खड़े हैं तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके पास में ही बने बेल के आइकन को जरूर दबाइएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा जय हिंद जय भारत। पहली बड़ी खबर आप लोगों को बताते चलें, भारत जोड़ो यात्रा का हिमाचल में जोरदार स्वागत हुआ है। राहुल गांधी बोले, देवभूमि के लिए हमने पदयात्रा का बदला रूट। खबर आप लोगों को बताते चलें, congress की भारत जोड़ो यात्रा लगातार जारी है। पंजाब के बाद अब यात्रा हिमाचल प्रदेश में प्रवेश कर गई है। हिमाचल प्रदेश में भारत यात्रियों का जोरदार तरीके से स्वागत किया गया है। पार्टी नेताओं और कार्यकर्ताओं के साथ में बड़ी संख्या में लोग भारत यात्रियों का स्वागत करने के लिए हिमाचल के घटोटा पहुंचे थे। और इस मौके पर राहुल गांधी ने कहा है कि देवभूमि हिमाचल में आने के लिए हमने यात्रा का रूट ही बदल दिया। हम कम समय दे पाए क्योंकि गांधी जी की शहीदी दिवस को हमें श्रीनगर पहुंचना है, ये यहां पर कहना है राहुल गांधी का। और वहीं राहुल गांधी ने कई मुद्दों को लेकर के सरकार और बीजेपी पर जमकर के निशाना साधा है। उन्होंने कहा है कि हमने अपने मुद्दे संसद में उठाने की कोशिश की, लेकिन वहां मुद्दे उठाने नहीं दिए गए। भारत की संस्थाओं जैसे कि न्यायपालिका, प्रेस आदि से भी बात नहीं उठा सकते क्योंकि सब पर बीजेपी और आरएसएस का दबदबा है, इसलिए हमने यह यात्रा निकाली। राहुल गांधी ने इसके साथ ही आगे कहा है कि तीन चार लोगों के लिए पूरी सरकार चलाई जा रही है, जो भी होता है वह उन लोगों के लिए ही होता है। हमारे किसान, मजदूर, युवा के लिए कुछ भी नहीं किया जाता है। भारत की सरकार जो भी करती है वह भारत के दो से तीन सबसे बड़े अरबपतियों की मदद करने के लिए करती है। ये यहाँ पर बड़ा हमला राहुल गांधी ने किया है। तो वहीं एक और बड़ी खबर आ रही है, पीएम मोदी की बीजेपी नेताओं को बड़ी नसीहत, कहा फिल्मों पर अनावश्यक टिप्पणी से बचें सभी नेता। जी हां दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नई दिल्ली में भाजपा की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक के दौरान कई अहम बातें कही हैं। पिछले कुछ दिनों से बॉलीवुड फिल्मों को लेकर के हो रहे बाइकॉट के बीच पीएम मोदी ने भाजपा नेताओं को इससे खुद को दूर रखने की सलाह दी है। उन्होंने कहा है कि फिल्मों पर अनावश्यक टिप्पणी से भाजपा के नेताओं को दूर रहना चाहिए पूरी तरह से।
ये यहाँ पर अपने तमाम नेताओं को पीएम मोदी ने दे दी है नसीहत। तो वहीं एक और बड़ी खबर आ रही है, कर्नाटक विधानसभा चुनाव से पहले भाजपा की मुश्किलें बढ़ती हुई नजर आ रही हैं। कर्नाटक में रेड्डी बंधु ने बिगाड़ा है बीजेपी का हिसाब किताब। संभावित नुकसान से बेंगलुरु से लेकर के दिल्ली तक भाजपा के अंदर छटपटाहट तेज हो चुकी है। आप लोगों को खबर बताते चलें, जी जनार्दन रेड्डी बड़े हैं और वह उस खनन घोटाले के मुख्य अभियुक्त हैं जिसकी वजह से कर्नाटक को 16,000 करोड़ का फटका लगा। हालाँकि केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और बीजेपी ने जनार्दन रेड्डी से औपचारिक रूप से दूरी बना ली, लेकिन ये दोनों भाई विधायक बने रहे। इन दोनों के साथ ही घनिष्ठ संबंध रखने वाले और इनके दोस्त श्रीरामुलु राज्य सरकार में परिवहन मंत्री हैं। और वहीं बताते चलें, इसलिए कर्नाटक में जनार्दन रेड्डी के द्वारा पिछले महीने एक नई राजनीतिक पार्टी की घोषणा ने दिलचस्पी की लहर पैदा कर दी है। कर्नाटक के इस बड़े राजनीतिक घटनाक्रम पर बीजेपी का आधिकारिक रुख यही है कि इस साल मई के विधानसभा चुनाव पर इसका कोई भी असर नहीं पड़ेगा, लेकिन जमीनी हकीकत इसके ठीक विपरीत है। बताते चलें, बेंगलुरु में बीजेपी के अंदरूनी सूत्रों का मानना है कि जनार्दन रेड्डी का नया संगठन शुरू करने का एकमात्र इरादा बीजेपी के राष्ट्रीय महासचिव बीएल संतोष को शर्मिंदा करना है। रेड्डी बंधुओं का मानना है कि उन्होंने ही बीजेपी को जनार्दन रेड्डी से दूर करने में अहम भूमिका निभाई। एक तरफ यहाँ भाजपा के ही पूर्व मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा भाजपा के लिए चुनौती हैं और वहीं दूसरी तरफ यहाँ पर कर्नाटक में रेड्डी बंधुओं ने भी भाजपा की मुश्किलें बढ़ाने का काम शुरू कर दिया है और इस बार के चुनाव में congress पार्टी भी काफ़ी एक्टिव नजर आ रही है। इसके साथ ही एक और अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। वरुण गांधी ने की है जमकर के अखिलेश यादव की तारीफ, क्या कुछ है पूरा मामला दोस्तों खबर बताते चलें। उत्तर प्रदेश की सियासत में भारतीय जनता पार्टी के पीलीभीत से सांसद वरुण गांधी को लेकर के अब नई चर्चा शुरू हो गई है। दरअसल बताते चलें, वरुण गांधी के congress में शामिल होने की बात पर congress के सांसद राहुल गांधी ने कहा कि मैं उनसे मिल सकता हूं, बात कर सकता हूं, लेकिन उनकी विचारधारा और मेरी विचारधारा बिल्कुल ही अलग है। और वहीं अब यहां पर बताते चलें, वरुण गांधी के एक बयान ने congress में शामिल होने की अटकलों को समाजवादी पार्टी की तरफ मोड़ दिया है। अपनी पार्टी के खिलाफ लगातार बयानबाजी कर रहे वरुण गांधी इन दिनों विपक्षी पार्टियों पर काफी मेहरबान नजर आ रहे हैं, या फिर इसे ऐसे भी देखा जा सकता है कि 2024 के चुनाव से पहले वो किसी बड़े फैसले की तैयारी में है। सियासी गलियारों में उनके congress में जाने की चर्चा इन दिनों जोरों पर है। हालाँकि कुछ सियासी पंडित कह रहे हैं कि वो समाजवादी पार्टी का दामन थाम सकते हैं। बताते चले, समाजवादी पार्टी में वरुण गांधी के जाने की बात इसलिए उठी है क्योंकि हाल ही में यहां पर वरुण गांधी ने सपा के मुखिया अखिलेश यादव की जमकर के तारीफ की है और माना जा रहा है कि वरुण गांधी यहां पर समाजवादी पार्टी में शामिल हो सकते हैं 2024 के लोकसभा चुनाव से ठीक पहले। इसके साथ ही एक और बड़ी खबर बताते चलें, बीजेपी के सांसद तेजस्वी सूर्या ने खोला प्लेन का इमरजेंसी गेट, कई लोगों को खतरे में डाला, साथ ही यात्री ने लगाया है गंभीर आरोप। बताते चलें, बेंगलुरु दक्षिण से भाजपा के सांसद और पार्टी के युवा मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष तेजस्वी सूर्या इंडिगो के द्वारा एक बयान जारी करने के बाद जांच के घेरे में आ गए हैं, जिसमें दावा किया गया है कि एक यात्री ने 10 दिसंबर 2022 को फ्लाइट में आपातकालीन गेट को खोल दिया था। एयरलाइन ने यात्री का नाम नहीं लिया है, लेकिन इस बीच यहां पर आप लोगों को बताते चलें, उसी फ्लाइट में सवार एक यात्री ने दावा किया है कि तेजस्वी सूर्या ने ही आपातकालीन गेट खोला था। उसने दावा किया है कि भाजपा सांसद आपातकालीन गेट के पास बैठे थे और कैबिन क्रू के द्वारा आपातकालीन नियमों को समझाने के बाद उन्होंने अचानक उसे खोल दिया और इसके बाद यहां पर अब तेजस्वी सूर्या की मुश्किलें बढ़ती हुई नजर आ रही हैं, वह जांच के घेरे में आ चुके हैं। इसके साथ ही एक और बड़ी खबर आ रही है, मुस्लिम समाज के बारे में गलत बयानबाजी ना करें बिल्कुल भी बीजेपी नेताओं को पीएम मोदी की बड़ी चेतावनी। जी हां दोस्तों, खबर आप लोगों को बताते चलें, भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक के बाद यहां पर एक बड़ी अपडेट आई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बैठक को संबोधित किया। पीएम मोदी ने बीजेपी नेताओं को नसीहत दी है और कहा है कि मुस्लिम समाज के बारे में गलत बयानबाजी बिल्कुल भी ना करें। उन्होंने कहा है कि पसमानदा और पूरा समाज से मिलना चाहिए, कार्यकर्ताओं के साथ संवाद बना करके रखना होगा, समाज के सभी वर्गों से मुलाकात करें। ये यहाँ पर कहना है पीएम मोदी का। और यह बयान ऐसे वक्त में आया है जब राहुल गांधी यहाँ पर जबरदस्त तरीके से समर्थन प्राप्त कर रहे हैं भारत जोड़ो यात्रा में जनता का, और राहुल गांधी लगातार हर समाज को साथ लेकर के चलने की बात कहते रहते हैं। उस बीच यहाँ पर पीएम मोदी की तरफ से यह बयान आया है। इसके साथ ही एक और अपडेट जान लेते हैं। कच्चे तेल के भाव जमीन पर, लेकिन पेट्रोल डीजल के दाम आसमान पर। मोदी सरकार यानी कि जनता से लाखों करोड़ों की लूट अपरंपार। खबर बताते चलें, देश में महंगाई ने आम लोगों का जीना दूभर करके रखा है। पेट्रोल और डीजल के दाम आसमान छू रहे हैं। जाहिर है तेल की बढ़ी कीमतों की वजह से महंगाई भी लगातार बढ़ी है। इन सब के बीच में सरकार मौन है। पेट्रोल डीजल की कीमतों को लेकर के congress के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने केंद्र की मोदी सरकार पर निशाना साधा है। congress अध्यक्ष ने ट्वीट कर कहा, कच्चे तेल के भाव जमीन पर, लेकिन पेट्रोल डीजल के दाम आसमान पर हैं। मोदी सरकार यानी कि जनता से लाखों करोड़ों की लूट अपरंपार। इसके साथ ही congress अध्यक्ष खड़गे ने इस ट्वीट के साथ में एक ग्राफिक्स भी शेयर किया है। ग्राफिक्स में समझाया गया है कि कैसे सरकार देश की जनता से तेल के जरिए खुली लूट कर रही है। इसमें यहां पर दिए गए आंकड़ों के मुताबिक बीते सात महीनों में कच्चे तेल की कीमत में बत्तीस फीसदी की जबरदस्त गिरावट आई है। बावजूद इसके मोदी सरकार ने तेल के दाम बिल्कुल भी कम नहीं किए हैं, जिसको लेकर के अब congress पार्टी हमलावर है केंद्र सरकार पर। ये यहाँ पर दोस्तों इस समय की आज की तमाम बेहद बड़ी खबरें, मुख्य समाचार थे जो हमने आप लोगों तक पहुंचाए। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आए हो तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने सभी दोस्तों में।
वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद।